बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम YouTube family, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज Abeeha's cooking में मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ खोए की एक ज़बरदस्त किस्म की recipe. तो जिसके लिए मैंने ले लिए हैं ब्रेड के slices दो अदद, और मैंने इसको डाल लिया है मिक्सी जार के अंदर और मैं इसको कर लूँगी ब्लेंड। तो बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की ये recipe मैं आपके साथ Halwae secret recipe मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, बहुत ही कम बजट में, Low budget में। तो जितनी देर में ये हो रहे हैं ब्लेंड, अगर तो आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और वीडियो कर दीजिए लाइक और इसे कर दीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर। तो महंगाई का दौर है, हर किसी के लिए बहुत मुश्किल है इतना महंगा khoya लेना। तो मैंने सोचा आपके साथ एक secret recipe share करूं कम बजट में। तो ये जो हो चुके हैं ब्रेड क्रम्स बन चुके हैं, तो इनको मैंने डाल लिया है एक कढ़ाई के अंदर और लो फ्लेम के पे मैं इनको कर लूँगी ड्राई रोस्ट। इसको आपने तीन से चार मिनट में ड्राई रोस्ट करना है और उसके बाद हल्का सा जब इसका कलर चेंज होना स्टार्ट होगा तो हम इसमें शामिल करेंगे दूध को। तो यहाँ पे मैंने सिर्फ़ और सिर्फ आधा किलो दूध लिया है और आधा किलो दूध से मैं बना रही हूँ आधा किलो ही khoya. तो सर्दियों का मौसम है, खोए का यूज़ जो है बहुत ज़्यादा होता है, ख़ास तौर पे जब आप गाजर का हलवा बनाते हैं तो उसमें आप khoya जो है आपको मस्त चाहिए होता है, उसके बगैर जो है उसका टेस्ट जो है वो इन्हेंस नहीं होता। तो बिल्कुल जो है बाज़ारी जो है हम लोग बनाएंगे यहाँ पे khoya, बिल्कुल सेम वही टेस्ट होगा, लेकिन हम लोग बनाएंगे बहुत ही कम बजट में। जस्ट हमने ब्रेड के टू slices लिए हैं और आधा किलो हम दूध लेंगे। और ये मैंने आधा किलो दूध ले लिया है और मैं इसको जब ये तीन से चार मिनट तक मैं इसको ड्राई रोस्ट कर लूँगी ब्रेड क्रम्स को, तो मैं इसको ग्रेजुअली जो है दूध को थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड करती जाऊँगी। तो इकट्ठा सारा दूध आपने ऐड नहीं करना, तो थोड़ा थोड़ा करके ऐड करें। और उसके बाद मैं आपको दूँगी वो टिप जिसके जिससे इसका टेस्ट जो है बिल्कुल बाज़ार जैसा होगा। तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। तो साथ साथ मैं इसको हिला रही हूँ ताकि जो है ये नीचे ना लगे और वेस्ट ना हो हमारा जो है। मैं आपको एंड में दिखाऊंगी, कढ़ाई भी दिखाऊंगी किस तरह से मैंने ये बनाया है और बिल्कुल हमारा वेस्ट नहीं हुआ, नीचे नहीं लगा। वो क्यों? क्योंकि मैं इसको मुसलसल जो है चम्मच हिला रही हूँ। तो बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग नहीं है, ये जल्दी बन जाता है, तो आपने घबराना नहीं है और साथ साथ चम्मच जो है वो हिलाते रहना। तो थोड़ा थोड़ा करके मैं दूध शामिल कर रही हूँ, आप लोग देख रहे हैं। और बस तकरीबन ये दूध हो चुका है शामिल, थोड़ा सा रह गया है, वो मैं एंड में शामिल करूँगी। तो ये देसी घी जो है एक चम्मच यहाँ पे मैंने इसमें ऐड कर ली है और ये जो एक चम्मच दूध है इससे होगा इसका बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का फ्लेवर इन्हेंस, सेम वही टेस्ट आएगा जो बाज़ार का टेस्ट होता है। तो अगर आपके पास देसी घी नहीं है तो आप मक्खन भी यूज़ कर सकते हैं, मक्खन भी नहीं है तो बटर एसेंस भी यूज़ कर सकते हैं। आप इन तीनों चीज़ों में से कुछ भी यूज़ कर सकते हैं।
तो आपका जो है ज़बरदस्त किस्म का इसमें टेस्ट जो है बाज़ार के खोए वाला आ जाएगा। अच्छा, अब मैंने इसको डाल लिया दोबारा से मिक्सी जार के अंदर, इसको ग्राइंड कर लिया, ठीक है, ताकि ये जो है एकदम स्मूथ सा बैटर बन जाए। तो ये दोबारा से मैंने इसको चूल्हे पे चढ़ा लिया है ग्राइंड करने के बाद। जस्ट सिंपल एक चक्कर आपने देना, वो जो दूध रह गया था वो मैंने इस जार के अंदर डाल के दोबारा से इसके अंदर डाल दिया है, ताकि जो अगर उसके साथ कोई मटेरियल लगा रह गया था तो वो भी हमारा वेस्ट ना हो। तो अब जो है पहले आप फिर भी चम्मच छोड़ सकते थे, अब जब आपने इसको ग्राइंड कर लेना है उसके बाद आपने चम्मच नहीं छोड़ना, जो ही छोड़ेंगे तो नीचे लग जाएगा। तो अब दोबारा जो इसका प्रोसेस है पाँच से आठ मिनट तक मैं इसको दरमियानी आंच पे इस तरीके से हिलाती रहूँगी। ये अभी आप देखें पतला है, ठीक है, ये देखें साइडों पे आपको समझ आ रहा होगा, जो ये थिक होना स्टार्ट होगा आपको खुद ही समझ आ जाएगा कि ये थिक होने की तरफ जा रहा है। तो मैं इसको मुसलसल हिला रही हूँ। तो ये हमारी ज़बरदस्त सी रेसिपी है Khoya की। तो ये अगर आपको पसंद आई है तो आपने ज़रूर ज़रूर इसको ट्राई भी करना है और वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना है। तो बस इसको ये देखें, अब आपको खुद ही समझ आ रहा होगा कि मेरे हिलाने से ही कि ये थिक हो चुका है। ये देखें साइडों से, अब ये साइडों पे अगर आप इसको देखें तो ये यहाँ पे लग रहा है, नीचे नहीं गिर रहा, तो इसका मतलब ये थिक होने की तरफ आ गया है। अब मैं इसको मज़ीद दो से तीन मिनट के लिए थिक करूँगी। जब ये अच्छा सा थिक हो जाएगा तो जो है हम इसको निकाल लेंगे। और आप इसको हर तरह की रेसिपीज़ में यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि गाजर के हलवे में। और अगर आपने गुलाब जामुन बनाने हैं तो इसको मज़ीद थिक करके इसका गुलाब जामुन भी बना सकते हैं। तो ये मैंने थोड़ी देर के लिए छोड़ा था ये चेक करने के लिए कि किस क्या ये लगेगा नीचे। तो जो ही मैंने छोड़ा था तो हल्का सा नीचे लगना स्टार्ट हो गया था। तो फिर इसलिए मैंने दोबारा से जो है इसको चम्मच को ले लिया था और मैंने इसको हिलाना स्टार्ट कर दिया था। तो ये देखें कि बेहतरीन किस्म का थिक हो चुका है हमारा Khoya. तो अब मैंने चूल्हे को कर दिया है बंद, एक आध मिनट के लिए मैंने देगची पर रहने दिया था और चूल्हे पे रहने दिया था। और अब इसे देखिए ज़बरदस्त किस्म का हमारा ये Khoya थिक हो गया है। और मैंने इसको ट्रांसफ़र कर लिया एक बाउल के अंदर। और फिर मैं इसमें आपको इसके बाद जो है तकरीबन आप इसको रूम टेम्परेचर पे ही जमा लें, एक से दो घंटे में फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है। और मैंने इसको ये देखें देगची हमारी बिल्कुल नीचे से साफ़ है कढ़ाई, और मैंने इसको यूँ प्लेट में निकाल लिया है। और मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखाती हूँ किस तरह से ये दानेदार हमारा Khoya तैयार हुआ है।
ये देखिए, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का ये Khoya बना है। तो आप इसको ज़रूर बनाएं कम बजट में और फिर इस अपनी recipes में इसको यूज़ करें। लाज़मी नहीं होता कि आप हमेशा ज़्यादा बजट में ही खाने बनाएं, कम बजट में खाने बनाना सीखें जिस तरह से मैंने बनाया है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए और फिर मुझे बताइए अपना फ़ीडबैक कि किस तरह का बना आपका ये Khoya. तो अब मुझे दीजिए इजाज़त, अपना रखिएगा बहुत सारा ख्याल। नेक्स्ट मैं आपसे इंशाल्लाह मिलूँगी किसी बहुत ही अच्छी सी डिफरेंट सी यूनिक सी recipe के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।